हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने POCO X6 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। देखिए, सबसे पहले मोबाइल फ़ोन को रिबूट करना है। इसके लिए फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें जो बीच वाला बटन है इसे नीचे की तरफ सरकाना है, ठीक है, रिबूट की तरफ। इससे आपका फ़ोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ही होता है, हमारे फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है लगभग रिबूट करने से, ठीक है। अब देखिए, अगला काम ये करना है, फ़ोन का स्टेटस बार ये ओपन करना है। इसमें अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से फ़ोन को हटा के रखना है, और अगर आपके फ़ोन का ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, तो मोबाइल फ़ोन का ब्लूटूथ भी बंद रखना है। और अगर आपके फ़ोन का एयरप्लेन मोड चालू है तो एयरप्लेन मोड को भी बंद रखना है, ठीक है। स्टेटस बार की जो मैंने आपको तीन सेटिंग बताई है, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रह जाती है ना तो इससे हमारे फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो इन तीनों सेटिंग को बंद रखना है। इन तीनों सेटिंग को तब चालू करना है जब आप इनका यूज़ करेंगे, बाकी समय बंद करके रखना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है अपडेट है या नहीं है। पहले तो मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आप चालू कीजिए, इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर ये अबाउट फ़ोन के सामने यहाँ पे कोई भी अपडेट का बटन अगर दिखाई देता है तो उसे अपडेट पे टैप करके अपने फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अब देखिए, अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है जिसके कारण भी साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत, दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स होते हैं वो डैमेज हो सकते हैं और फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल ही ख़राब हो सकता है। तो इसलिए ध्यान रखना है, फ़ोन के स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ फ़ोन को रीसेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर ये सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन होगा, फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपको इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, इससे आपके फ़ोन की साउंड की जो प्रॉब्लम है ये आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फ़ोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसके कारण आपके फ़ोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं, ठीक है।